दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन में इस वीडियो में प्रस्तुत है पर्यावरण और पारिस्थितिकी के अंतर्गत प्रदूषण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ आरओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, लोअर पीसीएस व अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के साथ bank, SSC, railway, TET, PET आदि के पर्यावरण खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं पर्यावरण और पारिस्थितिकी के अंतर्गत प्रदूषण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग एक। पहला प्रश्न है कि हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार कितना होता है? तो ये पाँच माइक्रॉन से कम होता है, प्रायः दो दशमलव पाँच माइक्रॉन के लगभग होता है। तो याद रखिएगा, हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार प्रायः दो दशमलव पाँच माइक्रॉन के लगभग होता है। अगला प्रश्न है, जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन यानी climate and clean air coalition, ये विभिन्न देशों, नागरिक समाजों और निजी क्षेत्रों का एक वैश्विक प्रयास है जो अल्पजीवी जलवायु प्रदूषकों को न्यूनीकृत कर प्रतिबद्ध है। किसके लिए? तो ये वायु की गुणवत्ता को बेहतर करने के लिए प्रतिबद्ध है। अगला प्रश्न है, सी सी ए सी यानी जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन ये केंद्रित करता है किसको? तो ये मीथेन, काला कार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को कम करने पर ये अपना ध्यान केंद्रित करता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा कब प्रारंभ किया गया था? तो ये वर्ष याद रखिएगा दो हज़ार उन्नीस में। अगला प्रश्न है, सामान्यतः प्रयुक्त पदार्थ और उनमें पाए जाने वाले संभा-, संभावित अवांछनीय और विवादास्पद रसायन रसायन तो लिपस्टिक में सीसा, शीतल पेय में ब्रोमोनित वनस्पति तेल और चाइनीज फास्ट फूड में मोनोसोडियम ग्लूटामेट पाया जाता है। अगला प्रश्न है, ये प्रकृति में घटित होने वाली जैव निम्नीकरणीय प्रक्रिया का ही संवर्धन कर प्रदूषण को स्वच्छ करने की तकनीक है, तो इसको क्या कहते हैं? इसको बायो रेमेडिएशन या जैव उपचारण कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जैव उपचारण के लिए विशेषतः अभिकल्पित सूक्ष्म जीवों को सृजित करने के लिए उपयोग किया जा सकता है किसका? तो आनुवांशिक इंजीनियरिंग का। मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण क्या कहलाते हैं? तो इनको एंथ्रोपोजेनिक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वे पदार्थ जिनसे प्रदूषण फैलता है वो क्या कहलाते हैं? तो प्रदूषक कहलाते हैं। और जैव निम्नकरणीय रहित प्रदूषक मुख्यतया पर्यावरण में प्रवेश करते हैं मानवजनित या एंथ्रोपोजेनिक प्रदूषण के कारण। अगला प्रश्न है, धुआं यानी स्मॉग आवश्यक रूप से वायुमंडल में जिसकी उपस्थिति के कारण होता है, तो स्मॉग नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड की उपस्थिति से होता है।
अगला प्रश्न है, धुआं में आंखों को प्रभावित करने वाला शक्तिशाली उत्तेज्य क्या होता है? तो ये होता है पैरा एक्सीटाइल नाइट्रेट यानी पी ए एन। अगला है कि smog, carbon dioxide, carbon monoxide और फ्लाई ऐश में जो द्वितीयक प्रदूषक है वो कौन सा है? तो स्मॉग जो है ये द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण है। अगला है कि पारा, प्लास्टिक, एस्बेस्टॉस तथा वाहित मल में से वह जो जैव विघटित प्रदूषक है, तो सीवेज या वाहित मल दोस्तों ये जैव विघटनीय प्रदूषक है। ऐसे प्रदूषक जो सूक्ष्म जीवों जैसे जीवाणु आदि के द्वारा समय के साथ प्रकृति में सरल हानि रहित तत्वों में विघटित कर दिए जाते हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो ऐसे प्रदूषकों को जैव विघटित प्रदूषक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत है, तो ये वायु प्रदूषण का। और अगला प्रश्न है, जब मानवीय या प्राकृतिक कारणों से वायुमंडल में उपस्थित गैसों के निश्चित अनुपात में विषाक्त गैसों या कणकीय पदार्थों की वजह से अवांछनीय परिवर्तन हो जाता है, तो इसे क्या कहते हैं? इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। अगला प्रश्न है, बेंजीन प्रदूषण के कारक हैं, तो स्वचालित वाहन द्वारा निष्कासित पदार्थ, लकड़ी का जलना, तंबाकू का धुआं, रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग, पॉलीयूरेथेन के निर्मित उत्पादों का प्रयोग, ये बेंजीन प्रदूषण के कारक हैं। अगला प्रश्न है, वायु प्रदूषण के दो स्रोत हैं, प्राकृतिक स्रोत और मानवजनित। वनाग्नि और ज्वालामुखी उद्गार, जैविक पदार्थों के सड़ने गलने से निकलने वाली गैसें जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड इत्यादि आते हैं किस प्रदूषक में? तो ये प्राकृतिक प्रदूषक के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, सीवेज, प्लास्टिक, एस्बेस्टॉस और पॉलीथीन में वो जो जैव अपघटनीय प्रदूषक है, तो सीवेज जो है ये जैव अपघटनीय प्रदूषक है। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे के बनने के समय उत्पन्न होता है, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा शब्द बना है किससे? तो स्मोक और फॉग यानी स्मॉग शब्द जो है ये स्मोक और फॉग से मिलकर बना है। अगला प्रश्न है, जहाँ पर अधिक यातायात रहता है वहाँ पर गर्म परिस्थितियाँ और तेज सूर्य विकिरण से निर्माण होता है किसका? तो प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरे का निर्माण होता है जहाँ पर अत्यधिक यातायात रहता है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ओजोन और पैराक्सी एसिटिल नाइट्रेट से बनता है, तो ये प्रकाश रासायनिक धूम्र कोहरा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रकाश रासायनिक धूम का बनना किनके बीच अभिक्रिया का परिणाम होता है? तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ओजोन और पैराक्सी एसिटिल नाइट्रेट के बीच सूर्य के प्रकाश की स्थिति में प्रकाश रासायनिक धूम्र या स्मॉग का निर्माण होता है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, गर्म, शुष्क और तीव्र सौर विकिरण वाले महानगरों में वायुमंडलीय हाइड्रोकार्बन और वाहनों और बिजली संयंत्रों से निकलने वाली नाइट्रोजन ऑक्साइड सूर्य के प्रकाश में अभिक्रिया करके, सूर्य के प्रकाश में अभिक्रिया करके कई सारे द्वितीयक प्रदूषक बनाती है, जैसे ओजोन, फार्मेल्डिहाइड और पैराक्सी एसिटिल नाइट्रेट। ये सभी द्वितीयक प्रदूषण के उदाहरण हैं। अगला है, इन अभिक्रियाओं को प्रकाश रासायनिक कहते हैं क्योंकि इनमें दोनों शामिल होते हैं। तो क्या सूर्य का प्रकाश और रासायनिक प्रदूषक दोनों शामिल होते हैं, इसलिए इनको प्रकाश रासायनिक प्रक्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के मिलने से नाइट्रिक ऑक्साइड बनती है। ये गैस वायु से मिलकर नाइट्रोजन ऑक्साइड का निर्माण करती है। नाइट्रोजन ऑक्साइड किस तरह की गैस है? तो ये भूरे रंग की तीक्ष्ण गैस होती है। नवजात ऑक्सीजन यानी नेसेंट ऑक्सीजन सूर्य के तीव्र प्रकाश की उपस्थिति में ऑक्सीजन के एक अणु से क्रिया करके क्या बना लेती है? तो ये ओजोन का निर्माण करती है। पराक्सिल मूलक या तो ऑक्सीजन के अणुओं से मिलकर ओजोन बना लेते हैं या नाइट्रोजन ऑक्साइड से मिलकर निर्माण करते हैं किसका? तो ये पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट यानी पी ए एन का। अगला है कि ये क्लोरोप्लास्ट को नुकसान पहुंचाता है, इस वजह से प्रकाश संश्लेषण की क्षमता और पौधे का विकास कम हो पाता है। ये कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में होने वाले इलेक्ट्रॉन यातायात प्रणाली को बाधित करता है। ये एंजाइम प्रणाली को भी प्रभावित करता है, तो पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट यानी पैन। अगला है, मनुष्यों की आंख में बहुत ज़्यादा जलन या उत्तेजना पैदा करता है, तो पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट यानी पैन। और पैन और ओजोन मिलकर छोटी छोटी बूंदें बना लेते हैं। वायु में मिलकर पैन और ओजोन धुंध बना लेती हैं। अत्यधिक धूम्र कोहरे के निर्माण से घट जाता है क्या? तो दृश्यता या विजिबिलिटी धूम्र कोहरे से घट जाती है। अगला प्रश्न है, भारी ट्रक यातायात, निर्वाचन सभाएं, पॉप संगीत और जेट उड़ान में से अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण क्या है? तो जेट उड़ान ये अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है। किसी वस्तु से उत्पन्न सामान्य आवाज़ को क्या कहते हैं? तो इसे ध्वनि कहा जाता है। ध्वनि की इकाई क्या है? ध्वनि की इकाई डेसिबल होती है। अनियोजित औद्योगिक विकास, अत्यधिक मोटर वाहनों का प्रयोग और यांत्रिक दोषयुक्त विभिन्न प्रकार के वाहनों का परिचालन योगदान देते हैं किसमें? तो ये ध्वनि प्रदूषण करने में योगदान देते हैं। अगला प्रश्न है, ध्वनि की तेज, ध्वनि की गति से तेज चलने वाले जेट विमानों से उत्पन्न शोर को क्या कहा जाता है? तो सोनिक बूम कहते हैं। सोनिक बूम को व्यक्त किया जाता है मैक यूनिट में। जो वस्तुएं ध्वनि की रफ्तार से चलती हैं उनसे उत्पन्न शोर को क्या कहा जाता है? तो मैक वन कहा जाता है। सामान्य स्थितियों में वातावरण में प्रदूषण उत्पन्न करने वाली गैस कौन सी है? तो ये है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि रंगहीन और अति विषैली या हाईली पॉइजनस होती है, ये क्या है? तो ये एक प्रमुख प्राथमिक वायु प्रदूषक है।
कार्बन मोनोऑक्साइड वायुमंडल में कम समय के लिए रहती है और इसका, इसका ऑक्सीकरण किसमें हो जाता है? तो इसका ऑक्सीकरण कार्बन डाइऑक्साइड में हो जाता है। पी ए एन यानी पैन, स्मॉग, सल्फर डाइऑक्साइड और ओजोन में से जो एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, तो सल्फर डाइऑक्साइड ये प्राथमिक प्रदूषक का उदाहरण है। अगला है वायु प्रदूषण के नियंत्रण के लिए वायु यानी वी ए why you प्रणाली का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो ये दिल्ली में। सामान्य परिस्थिति में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल कितना होता है? तो ये 20 डेसिबल होता है। वे वायु प्रदूषक जो प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिलते हैं क्या कहलाते हैं? तो ये प्राथमिक प्रदूषक कहलाते हैं। ऐसे वायु प्रदूषक जो प्राथमिक वायु प्रदूषकों तथा साधारण वातावरणीय पदार्थों की क्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं तो इनको सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट या द्वितीयक वायु प्रदूषक कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, पी ए एन यानी पराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, ओजोन और स्मॉग किसके उदाहरण हैं? तो ये सभी द्वितीयक प्रदूषक के उदाहरण हैं। सल्फर के ऑक्साइड मुख्यतः सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड क्या हैं? तो ये प्राथमिक प्रदूषक हैं। अगला प्रश्न है, अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर कार और सिगरेट से निकलने वाली रंगहीन गैस कौन सी है? तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड है और ये रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके एक अस्थायी यौगिक बना लेती है, जिससे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ऊतकों तक नहीं पहुंचा पाता है। ये मानव स्वास्थ्य के लिए अत्यंत हानिकारक गैस है। तो ये है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। अगला प्रश्न है, मोटर वाहनों से निकलने वाली कौन सी एक मुख्य प्रदूषक गैस है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड है। वाहनों में पेट्रोल के जलने से धातु वायु को प्रदूषित करती है। तो लेड धातु जो है ये ऑटोमोबाइल और वाहनों में पेट्रोल के जलने से लेड जो है वायु को प्रदूषित करती है। इंजन में नॉकिंग रोकने के लिए क्या प्रयुक्त किया जाता है? तो लेड का प्रयोग किया जाता है इंजन में नॉकिंग रोकने के लिए। बच्चों के दिमाग में विकास में बाधा पहुंचाता है, उनके बुद्धि लब्धि लेवल को घटाता है और वयस्कों में हृदय और श्वसन संबंधी बीमारियों को उत्पन्न करता है, तो ये लेड है। वायु प्रदूषकों में से जो रक्त धारा को दुष्प्रभावित कर मौत उत्पन्न कर सकता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड है। वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है, तो ये है कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला प्रश्न है कि ये गैस हीमोग्लोबिन अणुओं से ऑक्सीजन की तुलना में 240 गुना से 300 गुना अधिक तेजी से जुड़ जाती है, जिसके कारण वायु में पर्याप्त ऑक्सीजन होने पर भी सांस लेने में कठिनाई होती है और घुटन महसूस होने लगती है। तो ये गैस है carbon monoxide. Ozone, hydrogen sulphide, carbon dioxide और कार्बन मोनोऑक्साइड में से जो वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक है तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड ये सर्वाधिक हानिकारक वायु प्रदूषक है।
भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक कौन हैं? तो आर्सेनिक है। भारत में कई जगहों पर भूमिगत जल आर्सेनिक से संक्रमित होते हैं। ये संक्रमण मुख्यतः प्रकृति में पाए जाने वाले उत्पन्न आर्सेनिक से होता है, जो उत्पन्न होता है, तो ये बेडरॉक है। अगला प्रश्न है, आर्सेनिक के लगातार संपर्क में रहने से कौन सी बीमारी हो जाती है? तो ब्लैक फुट। और 2011 में जारी विश्व स्वास्थ्य संगठन के मानक के अनुसार पेयजल में आर्सेनिक की मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो दशमलव शून्य एक से लेकर दशमलव शून्य पाँच मिलीग्राम प्रति लीटर ये पेयजल में आर्सेनिक की मात्रा होनी चाहिए। इससे अधिक होने पर ये नुकसानदेह हो जाता है। अगला प्रश्न है, धान का पौधा बेहतर अवशोषक माना जाता है किसका? तो ये आर्सेनिक का। भूजल के जरिए आर्सेनिक अनाज में पहुंच रहा है, इससे प्रभावित हो रही है, तो इससे समूची खाद्य श्रृंखला या फूड चेन प्रभावित हो रही है। उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? तो दोस्तों उर्वरक का अधिक प्रयोग कई प्रदूषकों का कारक है। इससे मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण तीनों होता है। अगला है, ये प्रदूषण विभिन्न प्रकार के फसलों के माध्यम से मानव और पशुओं के आहार श्रृंखला में भी पहुंचता है और विभिन्न प्रकार की गंभीर बीमारियों से मनुष्य और पशुओं को ग्रस्त करता है, तो ये उर्वरक से जो प्रदूषण होता है। अगला प्रश्न है, अकार्बनिक पोषक जैसे फास्फेट और नाइट्रेट घुलकर जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में आ जाते हैं। ये जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में किसको बढ़ाते हैं? तो ये यूट्रोफिकेशन यानी सुपोषण को बढ़ा देते हैं। अगला प्रश्न है, सुपोषण के संदर्भ में सही कथन क्या है? तो ये जल निकाय में पोषक तत्व संवर्धन की घटना है और ये जल में घुलित ऑक्सीजन को कम करता है। अगला प्रश्न है, अकार्बनिक उर्वरक और कीटनाशक अवशेष मृदा के रासायनिक गुणों को बदल देते हैं और विपरीत प्रभाव पर डालते हैं किस पर? तो ये भूमि के जीवों पर। अगला प्रश्न है, औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है किससे? तो चमड़ा उद्योग से। और जल प्रदूषण तथा मृदा प्रदूषण के लिए प्रमुख रूप से कौन सा उद्योग उत्तरदायी है? तो याद रखिएगा, चमड़ा उद्योग जल प्रदूषण और मृदा प्रदूषण के लिए अत्यंत उत्तरदायी है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, अम्ल वर्षा निम्नांकित के द्वारा वायु प्रदूषण के लिए कारक होती है कैसे? तो आप जान लीजिए कि नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये जब वायुमंडल में घुल जाते हैं तो वर्षा के साथ और गरज चमक और अन्य जो रासायनिक क्रियाएं हैं उसके द्वारा ये नाइट्रिक एसिड और सल्फ, सल्फ्यूरिक एसिड में बदल जाते हैं, जो अम्ल वर्षा के कारक हैं।
अगला प्रश्न है, सामान्यतः ऐसी वर्षा जिसका पीएच मान पाँच से कम हो वो क्या कहलाता है? तो ये अम्ल वर्षा कहलाता है। वातावरणीय प्रदूषण, औद्योगिक निःसृतों और प्रकृति में होने वाली विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाले सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड गैसें वायुमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन और बादल के जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर गिरती हैं। इससे पृथ्वी पर होता है क्या? तो अम्ल का जमाव होता है। अगला प्रश्न है कि अम्लीयता का लगभग आधा हिस्सा वायुमंडल से पृथ्वी पर स्थानांतरित होकर जमा होता है, ये शुष्क रूप में। और देखिए मरुस्थलीय क्षेत्र में शुष्क से आर्द्र निक्षेप का अनुपात उच्च रहता है क्योंकि वहाँ पर क्या होता है तो मरुस्थलीय क्षेत्र में ज़्यादा शुष्क जमाव होता है। अगला प्रश्न है कि इंसिनरेटर्स का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? तो कूड़ा कचरा जलाने के लिए। अम्लीय वर्षा, अम्लीय कोहरे और अम्लीय धुंध को शामिल किया जाता है किस रूप में? तो अम्ल निक्षेप के रूप में। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें कौन सी हैं? तो मुख्य रूप से नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ये अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, उद्योगों और यातायात के उपकरणों से निःसृत नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जैसे गैसें वायुमंडल में स्थित जलवाष्प से प्रतिक्रिया करके सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती हैं और ओस अथवा वर्षा की बूंदों के रूप में पृथ्वी पर गिरने लगती हैं। ये क्या कहलाती हैं? तो ये अम्ल वर्षा कहलाती है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सल्फर के उत्सर्जन में कमी का प्रयास किया जा रहा है किसके तहत? तो ये हेलसिंकी प्रोटोकॉल 1985 के तहत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सल्फर के उत्सर्जन में कमी का प्रयास किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, मथुरा की तेल शोधनशालाओं से उत्सर्जित SO2 या सल्फर डाइऑक्साइड से उत्पन्न अम्ल वर्षा किसको क्षति पहुंचा रही है? तो ये ताजमहल के सौंदर्य को क्षति पहुंचा रही है, मथुरा रिफाइनरी से जो सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है। अगला प्रश्न है, ताजमहल पर अम्ल वर्षा से जनित हानिकारक प्रभाव को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा विकसित किया गया है, तो ये ताज ट्रिप्रेजियम जोन। अगला है, कल सल्फर डाइऑक्साइड को क्रैकिंग गैस भी कहते हैं क्योंकि यदि लगातार ये पत्थर पर प्रवाहित की जाए तो पत्थर हो जाता है क्षत विक्षत, यानी पत्थर टूट जाता है। अगला प्रश्न है, अधिक अम्लता के कारण अम्ल वर्षा के हाइड्रोजन आयन और मृदा के पोषक धनायन जैसे पोटेशियम आयन और मैग्नीशियम आयन के बीच आदान प्रदान होता है। इसके फलस्वरूप पोषक तत्वों का निक्षालन होता है और समाप्त हो जाती है क्या? तो इससे मृदा की उर्वरता समाप्त हो जाती है। अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा वे प्रदूषक जो वर्षा जल को हिम को प्रदूषित करते हैं। तो अम्ल वर्षा में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड ये जल और हिम यानी बर्फ दोनों को प्रदूषित करते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा होती है तो बादल के जल और सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषकों के मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप अम्ल वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, शंकुधारी वृक्षों के घने कैनोपी में पत्तियों के भूरे रंग के लिए उत्तरदायी होता है क्या? तो ये अम्ल वर्षा का निक्षेप जो है वो शंकुधारी वृक्षों के घने कैनोपी में पत्तियों के भूरे रंग के लिए उत्तरदायी है। अम्ल वर्षा से कम हो जाता है क्या? तो अम्ल वर्षा से मृदा का जो पीएच मान है वो कम होता है। सेवन पीएच मान उदासीन होता है, सेवन से कम पीएच मान अम्लीय होता है और सेवन से अधिक पीएच मान जो है वो क्षारीय। सेवन जो है वो न्यूट्रल या उदासीन होता है। तो अम्ल वर्षा से मृदा का जो पीएच मान है वो कम हो जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के पर्यावरण पारिस्थितिकी खंड के अंतर्गत प्रदूषण अध्याय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।